आज की इस वीडियो के अंदर हम दो डिस्कस करने वाले एक बहुती इंपॉर्टेंट प्रेस रिलीस को जो की NTA ने 29 मार्च को निकाली है इस प्रेसरीस कित्व हमें इस चीज का अंदाना लगता है कि आगे अभी होने क्या वाला है यहां पे CVT एक्जाम के अंदर रिजर्ट अठारत 38 Central University State University का इनों ने बताया यह बताया कि किस उसमें वो है उसके अलावा फिर इनों ने बताया कि यहां पे सब परामेटर्स वह दे दिया कि इतने कैंड़ेट्स ने पार्टिस्पेट किया हमें उससे मतलब नहीं हमें मतलब अपने एक्जाम से तो जो हमारा एक्जा आप से अगर आप लास्ट यह से कंपेर करोगे तो जो नंबर है वो आपका बहुत डिफरेंस यहां पर नहीं है तो जो इससे यह हमें बार पता चलती है कि जो आपका कट-off है जैसे कि हमने प्रडिक्शन मैं करने की कुशिश आपको बता रहा हूं सुदेंस को कि वही क्या कट-off जा सकता है बारारास हिंदु इनवर्सटी का बीट अगर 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 उसमें उतना चेंज यहां पर नहीं आएगा तो एक एस्टिमेटर अगर मैं कट-off को फिर से रीपीट करके इस वीडियो में बता हूं तो दिल्ली इनवर्सटी के अंदर अगर आपको कट-off करते हो बाबा साथ बेम राम बेद करकी तो वहां पर 155-160 के असपास कट-off मुझे लगता जाएगा और Central University और South Bihar के लिए भी आपका 155-160 के असपास कट-off जाएगा उससे कम जाने का जाएगा थोड़ा कमी लगता है बाकी ऐसा हो सकता है कि जो स्पोर्ट कांसलिंग का र पिसमत अच्छी है सही टाइम पर आप थे आपका एड्मिशन मिल गया इसके अलाबा जो आपके बाकी कॉलेजिव हैं जैसे डेवी अहलिया हो गया गुरु घंसी दास हो गया यहां का क्या होता है कि यहां पर जो आपका एलम होता उसकी फीस इतनी जादा होती है कि इस्ट ऐलैयक अकजान दे दो अलिगल कना मुस्तिका दे दो जयादा आलावान उसकी का दे दो किसी का दे लिएया Chop यहां सुदं नहीं बचंटा मेरा यह अपना ये aittelिक पीनिया है इसके बार अब अनुर्ड भाए चीजें तो यहां पे यह पर इनने घ्रेश्исл को उपेने मैं प वो पूरा पूर्टल ये लोग देंगे और उसके हिसाब से जो भी चैलेंज आएगा वो लोग सब्जेक्ट एक्सपर्ट जो आपके हैं वो इसको वरिफाय करके जो फाइनल रिजर्ट होगा फाइनल आंसर की और कुछ वो ये लोग इसी पीजी सी यूटी इसी वेपसाइट पर लोग वो करेंगे तो जो मेरा एस्टिमेट है वो यह है कि यहाँ पर कम से कम दस एप्रिल के बाद ही मतलब ग्यारा बारा या पंदरा अपराल के आसपासी रिजर्ट आएगा उससे पर रिजर्ट आने का कोई चांस नहीं है यह आप नोट करके चल लो और आपको रिज करेंगे अब इसमें देखिए जो मुझे एक फंटा यहां पर लग रहा है वो यह है कि जो आपका समस्टर वगरा है समस्टर वगरा आपका जुलाई अगरस के पहले चलू होता है तो आपका कांस्लिंग प्रोसेस भी मेरे ख्याल से जून माई जून के आसपासी ही अपना गर खता होगा तो पहले आ जाएगा और रिजल्ट आने अगर माँलो आ गए रिजल्ट तो उसके बाद कॉंस्टीन प्रोसेस भी होगे तो आपका फिर जो सेशन होगा बहुत तो जुलाई के पहले चलू हो नहीं तो एक्जाम पहले कंडग करो बार में कंडग करो फरक पड़े लेकिन जब का रिजन्ट है में भी वो जल्दी यहां पर आज इंद 10-12-15 ताहिक तक अपर आयल तक तक वह एक आपकी चीज यह सबजने वाली अपार्ट फिम्लाइट आगर मानल आपको को पूछना इस इस इडियो के आप डिस्किप्शन ना आप जो पूछने वे विश सक्सेस, बाइ